असलाम लेकूम आज हम बनाएंगे बुढमे की खटी दाल तो खटी दाल बनाने के लिए लेंगे हम ये हैं बुढमे 500 ग्राम मसूर की दाल लेंगे 200 ग्राम 500 ग्राम टमाटर और 6 हरी मिर्च इमली लेंगे हम बिल्कुल थोड़ी सी तो इमली आप लोग अपने हिसाब से लेकर इसका रस्त निकाल के रख लेंगे तो ये बिल्कुल थोड़ी सी इमली लेंगे और इसके बाद में इसको अच्छे से दोकर इसमें आधी ग्लास पानी याट करके इसको भीगने के लिए रख देंगे हम 15-20 मिनट के लिए और जब अब ये इमली अच्छे से भीग जाएगी हम इसका रस्त निकाल कर रख लेंगे अब हम बुड्मे को छिल लेंगे इस तरह से पहले इसका छिलका निकाल लेंगे छिलका निकालने के बाद में इस तरह से हम काट कर रखेंगे और काट लेने के बाद में इसके अंदर के जो बींज रहते वो हम निकाल लेंगे तो अगर आप लोग ये बींज नहीं निकालना चाह रहें तो भी रख सकते या फिर अगर निकालना चाहरा है तो इस तरह से बिलकुल थोड़े से बींज हम बुड़मे में ही छोड़ देंगे और बाखी के जो बींज है निकाल लेंगे तो जरुरत के हिसाब से आप लोग बींज अगर आड़ करना है तो पूरे कर सकते या फिर नए भी तो इसकीप भी कर दे सकते इस तरह से हम काट कर इसके छोटे छोटे दुकड़े कर लेंगे अब तो यह देखिए इस तरह से हमने बुड में टमाटर और हरी मिर्ज को काटके एक साथ में रख लिया है अब हम यही चीज़ें सब एक साथ में मसूर की दाल में आट कर लेंगे तो मसूर की दाल हम जिस भी बगुरे में बना रहे हैं तो उसमें अच्छे से धोकर रख लेंगे आदर टी स्पून आट करना है हल्दी पॉडर और यह है अद्रकलेसन का पीस्ट एक टेबल स्पून लाल मिर्च पॉडर लेंगे एक टी स्पून तो आप लोग अपनी मर्जी की हिसाब से ल किलास अच्छे से मिला लेंगे यह और इसके बाद में अब हम फ्लेम बान करके दाल को पकने के लिए रखा देंगेगे जितना है पानी एक किया है वो पूरा अच्छे से सूख되 स्पून तक पका लेंगे तो आभ हम थकन से कवर करके मेरJE मेर्यम हिट पर पकने के लिए लेंगे दाल बुढमे और टमाटर अब अच्छे से गल गए तो अब हम इसमें आड़ करेंगे कोतमीर और करी पत्ता अब हम दाल को घोट लेंगे दाल घोटनी से तो दाल को हम बिल्कुल पेस्ट की तरह ने करेंगे थोड़ा सा कोर्सली इसको मैच कर लेना है अब यह मैच की हुई दाल बिल्कुल रेडी है अब हम इसमें इमली का निकाला हुआ खटा एट कर लेंगे तो इमली का खटा आप लोग अपने टेस्ट के सबसे इसके अंदर एट कर लेजिए एक गलास पानी आट करेंगे अब नमक एट कर लेंगे तो नमक एक टीस्पून जरुरत के हिसाब से इसमें नमक एट कर लेजिए अच्छे से मिला लेंगे तो यह देखिए इसकी जो कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है आप लोग भी अपनी मर्जी के हिसाब से पतली या गाड़ी रख ले सकते तो अब हम फ्लेम ओन करेंगे और इसको पका लेंग दाल को बगाने के लिए अब हम एक पैन को गरम कर लेंगे और इसमें कुकिंग ऑईल अट करेंगे थोड़ा सा एक टीस्पून जीरा और एक टीस्पून राई अट कर लेंगे तेल के अंदर जैसे ही इसका हलका सा कलर चेंज होगा अब हम इसमें थोड़ा सा करी पता और ल अब ये बुर्मे की घटी दाल बिल्गू रेडी है सर्फ करने के लिए तो आप लोग इसको सर्फ कर सकते प्लेन राइस और तले हुए गोश्ट के साथ में जरूर ट्राय करके देखिए इस रेसिपी को रेसिपी अगर अची लगती है तो वीडियो को लाइक किजिए चैनल क कर दो कर दो किजिए थैंक्स पर वाचिंग अलाह अफ़ेस्ट